Hello everyone, welcome back to channel. So आज इस वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं how to trade breakouts. Breakouts को किस तरीके से ट्रेड करें। ब्रेकआउट ट्रेडिंग बहुत ही पॉपुलर तरीका है स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करने का। काफी ट्रेडर्स ब्रेकआउट ट्रेडिंग करते हैं, बट उन सभी का सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि how to avoid the false breakout. आप सभी लोगों ने कभी ना कभी स्टॉक मार्केट में ब्रेकआउट ट्रेडिंग अगर की है तो उसमें आप ट्रैप्स में फंसे होंगे, ब्रेकआउट ट्रैप्स में फंसे होंगे। मार्केट में ब्रेकआउट ट्रैप्स होते हैं, उन ट्रैप से कैसे बचा जाए, ब्रेकआउट फेलियर से कैसे बचा जाए, उसके लिए हमारा एक रूल है जिसको हम बोलते हैं SVSCS rule. Live trading में ये रूल काफी पॉपुलर है, तो आप सभी की डिमांड थी इस पे एक वीडियो बना दिया जाए ताकि पूरा रूल एक वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया जाए। तो आज इस वीडियो में हम SVSCS rule के बारे में जानेंगे, कैसे ये रूल आपको हेल्प करता है एक क्वालिटी ब्रेकआउट को पता करने के लिए, ताकि आप ब्रेकआउट फेलियर या ब्रेकआउट ट्रैप से बच पाए। तो मेरा नाम है श्री रजत राजोरिया। वीडियो शुरू करने से आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। तो आइए बात करते हैं प्रॉब्लम की। तो प्रॉब्लम कहाँ पे है ब्रेकआउट ट्रेडिंग में? सबसे बड़ी प्रॉब्लम है फॉल्स ब्रेकआउट या ब्रेकआउट फेलियर। सो इनसे कैसे बचें, सबसे पहले समझ लेते हैं प्रॉब्लम दिखती कैसी है, क्या होता है फॉल्स ब्रेकआउट। तो यहाँ तो आप इस स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो चार्ट, तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है स्टॉक मार्केट में ब्रेकआउट traders की। इस प्रॉब्लम में क्या होता है, देखिए यहाँ पे आपका एक रेजिस्टेंस है, मल्टीपल टाइम इसने ब्रेक करने की कोशिश करी बट ब्रेक नहीं कर पा रहा है। यहाँ पे आप देखते हैं ये ब्रेक करने की कोशिश की है इस पॉइंट पे, काफी ट्रेडर्स यहाँ पे बाय कर लेते हैं कि इस उम्मीद में कि ये जो ब्रेकआउट है ये सक्सेसफुल होगा। यहाँ पे आप जो रेड कैंडल दिख रहे हैं ये भी एक ग्रीन कैंडल थी, आपको ऐसा लगा कि हाई ब्रेक हो गया है, यहाँ पे ब्रेकआउट होने वाला है, बट अल्टीमेटली आप इस ट्रैप में फंसते हैं और मार्केट यहाँ से आपको ट्रैप करके नीचे की ओर चला जाता है। आप देख पा रहे हो ऑप्शन का प्राइस दो सौ रुपए से ऑप्शन डेढ़ सौ, एक सौ चालीस तक पहुंचा इस ब्रेकआउट फेलियर के कारण। तो इस ब्रेकआउट, जब भी ब्रेकआउट फेलियर होता है बहुत जोर से फॉल आता है, आपको लॉस बुक करने का मौका नहीं मिलता। आप सेल बटन पे क्लिक करके रखते हो बट सेल बटन को क्लिक करने की आपकी हिम्मत नहीं होती है और लॉस बड़ा हो जाता है, तो आप होप ट्रेडिंग में फंस जाते हैं कि कभी ना कभी तो ये प्राइस रिकवर होगा। बट इस एग्जाम्पल में उतना पेन नहीं है जितना कि अगला एग्जाम्पल में रहेगा। अगला एग्जाम्पल अगर हम देखें तो इस टाइप का जो एग्जाम्पल होता है, इस टाइप का जो ब्रेकआउट होता है, इसमें आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लेवल है, इस लेवल को मल्टीपल टाइम अटेम्प्ट किया, ये रेजिस्टेंस हो गया। यहाँ पे एक परफेक्ट आपको ब्रेकआउट कैंडल देखने को मिली, आपने वेट भी किया इस ब्रेकआउट का, बट वहां से आप देखो इसको आपको ट्रैप करके यहाँ पे आपने बाय किया और वहां से लगातार प्राइस नीचे जाता है, आपके सारे स्टॉप लॉसेस खाता है, नीचे से फिर नीचे से प्राइस दोबारा रिकवर करता है और आपको एक रिग्रेट फीलिंग देता है कि काश मैं इस ट्रेड को होल्ड कर लेता, मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया, ट्रेड वापस से उसी लेवल पे ऊपर चला गया। सो ये भी एक ब्रेकआउट ट्रैप है जिसमें काफी लोग फंसते हैं। तो इन ट्रैप्स से कैसे बचा जाए, कैसे एक परफेक्ट ब्रेकआउट को फाइंड किया जाए, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं एक परफेक्ट ब्रेकआउट के, ताकि आप ट्रेड लेने के पहले अगर उनको स्टेप बाय स्टेप जज कर लो कि ये सब चीजें मीट हो रही हैं क्या इस ब्रेकआउट में, तो आप एक क्लासिफिकेशन कर सकते हो कि क्या ये क्या ये परफेक्ट ब्रेकआउट है या एक ये फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है। तो परफेक्ट ब्रेकआउट किस तरीके से दिखता है, तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके से आपको एक परफेक्ट ब्रेकआउट देखने को मिलता है। यहाँ पे मल्टीपल रेजिस्टेंस है, इस लेवल को ब्रेक करती है कैंडल और उसके साथ प्राइस लगातार ऊपर जाता है। हमको इस टाइप के ट्रेड्स को कैच करना है, सभी लोग इस टाइप के ट्रेड्स को कैच करना चाहते हैं और फिर में फंसते हैं, प्राइस रिवर्स हो जाता है, लॉस हो जाता है, स्टॉप लॉस हिट होता है। हम सभी का ऑब्जेक्टिव होता है कि इस टाइप के परफेक्ट ब्रेकआउट्स को कैच किया जाए। तो क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उन पर बात कर लेते हैं।
इसमें हमारा आता है SVSCS Rule, जो लाइव ट्रेडिंग में काफी यूज करते हैं हम। आइए समझते हैं स्टेप बाय स्टेप क्या है, जिससे आप ब्रेकआउट्स की क्वालिटी पता कर सकते हो और उनकी प्रोबेबिलिटी सक्सेस होने की बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पे SVSCS का फुल फॉर्म आप सभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। S का मतलब होता है स्लोप, V का मतलब होता है volume, S is for shape and size, C is for closing and S is for space. अब ये अब ये सारे जो SVSCS के जो फुल फॉर्म है, इन सभी का एक अपना अपना मीनिंग है, सभी के पीछे एक अपना लॉजिक है जो एक ब्रेकआउट को परफेक्ट ब्रेकआउट बनाते हैं। आइए सबसे पहले समझते हैं S। S stand for slope of the trend. तो देखिए देखिए स्लोप ऑफ द ट्रेंड का क्या मतलब है। जैसे कि यहाँ पे एक लेवल है, इसको मल्टीपल टाइम्स ब्रेक करने की कोशिश की जा रही है। अब इस लेवल के ब्रेक होने के बाद ही आपको एक breakout trade मिलेगा ताकि आप यहाँ से एक सक्सेसफुल ट्रेड ले पाए। और उसके पहले क्या होता है कि एक ट्रेंड होता है, यहाँ पे आपको एक ट्रेंड देखने को मिलेगा। ये प्राइस यहीं से स्टार्ट नहीं होता है, ये कहीं ना कहीं से तो आया होगा। यहाँ पे अगर ये ट्रेंड आप अगर देखो, इसके पीछे का जो प्रिवेलिंग, अगर prevailing trend of this stock अगर आप देखोगे, उस पर आपकी नजर रहनी चाहिए। ये होता है स्लोप का क्राइटेरिया। इस ट्रेंड को आपको जज करना है स्लोप के क्राइटेरिया में। तो आप समझ लेते हैं स्लोप क्या होता है। स्लोप को आप एक तरीके से एंगल समझ सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे इस टाइप का आपको स्लोप अगर देखने को मिल रहा है तो इसका एंगल अगर आप देखोगे काफी नीचे है, 50-60 डिग्री के नीचे ये एंगल है। बट अगर आप इस टाइप का स्लोप देखोगे तो ये एक काफी अच्छा स्लोप है। यहाँ पे आपका जो एंगल देखोगे ये आपका 60, 55, 60 के ऊपर का एंगल रहेगा। तो इस टाइप का अगर ट्रेंड है तो इसकी काफी प्रोबेबिलिटी है। यहाँ पे देखिए एक इंटेंसिटी आपको दिख रही है बायर्स की, यहाँ पे यहाँ पे आपको एक इंपल्सिवनेस दिख रही है, यहाँ पे आपको एक करेक्टिवनेस देखने को मिल रही है। दो टाइप के मूव होते हैं, एक इंपल्सिव मूव, एक करेक्टिव मूव। तो अगर एंगल काफी अच्छा है, एंगल यहाँ पे समझा जा सकता है कि ये जो ट्रेंड ऊपर जा रहा है इसमें एक इंटेंसिटी है, एक इंपल्सिवनेस है, बायर्स काफी स्ट्रांग है। बट अगर धीरे धीरे करके प्राइस ऊपर जा रहा है, इसका सीधा सीधा मतलब है कि ट्रेंड उतना खास नहीं है। अब ये जो ट्रेंड बना है, इसके बाद अगर यहाँ पे ब्रेकआउट बनने का चांस बनता है कि इस लेवल को ब्रेक करने का चांस बन रहा है, तो काफी ज्यादा चांसेस हैं कि यहाँ पे आपको ब्रेकआउट फेलियर देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी जो प्रिवेलिंग बायर्स थे जो इसको ऊपर लेके गए थे वो उतने स्ट्रांग नहीं थे, और लेवल अगर बहुत ही अच्छा है तो यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहला ट्रिक अगर आपको मारना है तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर आपको एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है तो सबसे पहले उसका ट्रेंड देखिए, ट्रेंड कितना अच्छा है। अगर स्लोप बहुत ही अच्छा है, एंगल आपका 60 डिग्री से ऊपर है स्लोप का, तो यहाँ पे बायर्स हैं, बायर्स आगे जाके इस ट्रेंड इस लेवल को ब्रेक करेंगे और आपको और ऊपर का मूव देने की कोशिश कर सकते हैं। अब बात करते हैं वी की, वो है वॉल्यूम ऑफ ब्रेकआउट कैंडल। तो देखिए यहाँ पे जैसे कि एक लेवल है, इसका इसका अगर ब्रेकआउट हो रहा है और ब्रेकआउट कैंडल की वॉल्यूम बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे अगर आप देखें वॉल्यूम आपको ड्राई देखने को मिलेगा, और अगर वॉल्यूम में स्पॉट आ रहा है, वॉल्यूम एकदम से बढ़ रहा है और कैंडल जो ब्रेकआउट कैंडल है उसके उस पर वॉल्यूम आपको अगर देखने को मिल रहा है तो इसकी काफी ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ पे बाइंग इंटरेस्ट आ रहा है, बड़े प्लेयर्स इस स्टॉक में एंटर मार रहे हैं जो इस लेवल को ब्रेक कर रहे हैं। तो एक क्राइटेरिया हो जाता है आपका volume of a breakout candle बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्रेकआउट कैंडल की वॉल्यूम बढ़नी चाहिए। आपको ड्राई वॉल्यूम के साथ, कम वॉल्यूम के साथ अगर ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है तो उस केस में ब्रेकआउट फेल होने के चांसेस बहुत ज्यादा है।
तो हमेशा ब्रेकआउट कैंडल के वॉल्यूम पे नजर रखें, क्या वॉल्यूम पिछली कैंडल से ज्यादा है। अगर इसमें आपको वॉल्यूम का कोई क्राइटेरिया नहीं है कि इतना वॉल्यूम होना चाहिए, आपको सिर्फ ग्राफिकली देखना है कि पिछली कैंडल से ज्यादा वॉल्यूम दिख रहा है क्या। अगर डेढ़ गुना ज्यादा भी वॉल्यूम है तो काफी अच्छा वॉल्यूम है, ब्रेकआउट कैंडल में एक इंटरेस्ट आ रहा है, बायर्स एंटर मार रहे हैं, तो इसकी प्रोबेबिलिटी सक्सेस होने की बढ़ जाती है। तो ये हो जाता है second criteria volume. Third S stands for shape and size of a breakout candle. देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे यहाँ पे एक लेवल है, एक कैंडल जो कि इस लेवल को ब्रेक कर रही है, तो यहाँ पे मैं आपके सामने दो कैंडल रखता हूँ, एक हो जाती है ये कैंडल और ये लेवल को ब्रेक करने वाली कैंडल है ये। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मार्केट यहाँ से नीचे से ऊपर आ रहा है, इस लेवल को ब्रेक कर रहा है। अब आप इन दोनों में से किस कैंडल पे ज़्यादा रिलायबिलिटी रखोगे, कौन सी कैंडल आपको कॉन्फिडेंस दे रही है? आपको ये कैंडल हमेशा कॉन्फिडेंस देगी क्योंकि ये एक बड़ी कैंडल है, छोटी कैंडल है तो यहाँ पे प्राइस को ही यहाँ पे मूव नहीं करा पाए, ब्रेकआउट लेवल पे ही प्राइस मूव नहीं किया है, तो आगे और क्या प्राइस मूव करेगा। बट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है नीचे से ऊपर तक एक बड़ी कैंडल बनी है जिसने नीचे से प्राइस को ऊपर के लेवल तक पुल किया है और रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है। तो यहाँ पे जो साइज कैंडल की है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एक बड़ी साइज की कैंडल ब्रेकआउट दे रही है तो वो एक क्वालिटी ब्रेकआउट के अंदर आता है। बट अगर एक छोटी कैंडल के साथ ब्रेकआउट हो रहा है, कैंडल की साइज काफी छोटी और ब्रेकआउट दे रही है, तो उस कैंडल को आप रिजेक्ट कर दें, उस उस ब्रेकआउट के फेल होने के चांसेस काफी ज्यादा है। तो ये बात हो जाती है साइज की। अब शेप की, अब शेप की बात अगर करें तो यहाँ पे एक लेवल है, यहाँ पे अगर आप देखो कि इस कैंडल को आप एक परफेक्ट ब्रेकआउट बोलेंगे या फिर आप इस कैंडल को एक परफेक्ट ब्रेकआउट बोलेंगे। तो यहाँ पे आप सभी देख पा रहे हैं शेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है कैंडल का। यहाँ पे जब यहाँ पे आपको इस कैंडल में जो बॉडी है बहुत ही बड़ी बॉडी देखने को मिल रही है, विक्स हो सकती है, छोटी मोटी विक्स हो सकती है, बट बॉडी बड़ी होनी चाहिए, बॉडी ब्रेकआउट लेवल के ऊपर क्लोजिंग देनी चाहिए। बट यहाँ पे अगर आप देखो इस टाइप की अगर कैंडल ब्रेकआउट दे रही है तो ये कोई एक परफेक्ट ब्रेकआउट नहीं है। यहाँ पे प्राइस ऊपर गया, ऊपर से रिवर्स मार गया, तो इसको आप एक ब्रेकआउट नहीं कंसिडर करोगे। तो शेप एंड साइज का सीधा सीधा मतलब है बॉडी की साइज बड़ी होनी चाहिए और शेप एक सॉलिड बॉडी होनी चाहिए। विक्स थोड़ी बहुत ऊपर नीचे चल सकती है बट बॉडी का जो शेप है एक काफी सॉलिड होना चाहिए। तो ये था हमारा थर्ड पॉइंट। अब आते हैं फोर्थ पॉइंट पे, वह है क्लोजिंग। तो ब्रेकआउट कैंडल का जो क्लोजिंग है ये एक लेवल है। यहाँ पे आपको कैंडल अगर ब्रेक करने की कोशिश कर रही है इस लेवल को, तो यहाँ पे आपको कैंडल को पूरी तरह से फॉर्म होने देना है, कैंडल को इस लेवल के ऊपर क्लोज होने देना है। काफी लोग क्या गलती करते हैं कि यहाँ पे ब्रेकआउट के लेवल है, इस लेवल में एक रनिंग कैंडल में ही एंट्री मार जाते हैं। अब ये कैंडल रन हो रही है, अभी आपको ग्रीन देखने को मिल रही है, बट जब तक कैंडल क्लोज होगी आपको यहाँ पे एक पिन बार कैंडल देखने को मिलेगी, आप इसमें फंस जाओगे, आप इस ट्रैप में फंस जाओगे। तो सबसे पहले ब्रेकआउट पे कैंडल में सबसे पहले आपको देखना है कि एक कैंडल को क्लोज होने दें। अब कैंडल क्लोज होगी, फिर नेक्स्ट कैंडल आएगी जो कंफर्म करेगी, इस लेवल को ऊपर से ब्रेक करेगी। इस कैंडल पे आप एंट्री ले सकते हो। जैसे ये हाई ब्रेक होता है यहाँ पे आपका कंफर्म हो जाता है ट्रेंड, आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। बट इस कैंडल में, इस रनिंग ब्रेकआउट कैंडल में अगर आप एंट्री करोगे तो आपको इस टाइप के ट्रैप्स देखने को मिलेंगे। कैंडल को पहले क्लोज होने देना है। ये, ये एक क्वालिटी ट्रेड है ब्रेकआउट ट्रेडिंग का।
ये लास्ट पॉइंट है बट पिछले पॉइंट से कुछ कम नहीं है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस पॉइंट का सीधा सीधा मतलब है, जैसे कि एक लेवल है, यहाँ पे एक कैंडल ब्रेकआउट दे रही है, यहाँ पे सब कुछ ठीक है, कैंडल का शेप साइज सही है, कैंडल में वॉल्यूम भी आया है, पीछे प्रिवेलिंग ट्रेंड भी काफी स्ट्रॉन्ग था, कैंडल ने क्लोज भी दे दी है। अब सब चीजें ओके हैं, चारों टेक आपके सही हैं, बट पांचवा पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वह है स्पेस। स्पेस क्या बोलता है कि जो ब्रेकआउट आपका लेवल है, यहाँ पे जो कैंडल आपका ब्रेकआउट कर रही है, तो इस लेवल के ऊपर अगर कोई रेजिस्टेंस है इमीडिएट बेसिस पे, अगर पुराना कोई लेवल यहाँ पे है जो कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है या राउंड नंबर है, तो अगर इमीडिएटली एक रेजिस्टेंस लेवल है तो यहाँ पे चांसेस है कि ये जो, जो ब्रेकआउट है यहाँ से फेल हो जाए। तो आपको ध्यान रखना है, ब्रेक ब्रेकआउट के पहले, ब्रेकआउट होने के बाद पीछे जरूर जाके देखें कि कोई इंपॉर्टेंट स्विंग तो नहीं है, कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस तो इमीडिएटली नहीं है। अगर हाँ अगर हाँ स्विंग काफ़ी ऊपर है, रेजिस्टेंस काफ़ी ऊपर है, आपको यहाँ पे स्पेस मिल रहा है, आप इस पॉइंट को यहाँ पे कैच करने की कोशिश कर सकते हैं, यहाँ पे एक ट्रेड ले सकते हैं। बट इमीडिएटली अगर रेजिस्टेंस है, आपका ब्रेकआउट हुआ है और इस रेजिस्टेंस के जस्ट ऊपर एक और रेजिस्टेंस है स्विंग वगैरह के कारण, तो यहाँ पे चांसेस हैं कि ये रेजिस्टेंस काम करेगा अपना, यहाँ पे सेलर्स आएंगे और यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी लोग इस पॉइंट को मिस कर जाते हैं। ये थे कुछ पॉइंट जिसको हम SVSCS Rule में कंबाइन करते हैं। इन पॉइंट्स का आप हमेशा ध्यान रखें ब्रेकआउट ट्रेडिंग में। तो आइए अब लाइव चार्ट पे आके देखते हैं इन एग्जाम्पल का यूज कैसे करते हैं। तीन चार एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे आपको और क्लैरिटी आएगी लाइव मार्केट में। सो अगर हम ये इस एग्जाम्पल को दोबारा से देखते हैं जो ब्रेकआउट फेलियर का एक एग्जाम्पल है, तो यहाँ पे देख तो यहाँ पे देखिए ट्रेंड ऑलरेडी है, ट्रेंड काफी अच्छा है, स्लोप काफी अच्छा है ट्रेंड का। अब ये एस तो यहाँ पे क्वालिफाई हो जाता है। अब देखते हैं हम we volume अगर देखें, ब्रेकआउट यहाँ पे हो रहा है, ब्रेकआउट कैंडल के टाइम पे आप वॉल्यूम देखिए काफी पुअर वॉल्यूम है। यहाँ पे कितना अच्छा वॉल्यूम है बट यहाँ पे काफी ड्राई वॉल्यूम है। तो आपको वॉल्यूम देख के ही समझ जाना चाहिए कि ये लेवल जो है यहाँ से ब्रेक नहीं होने वाला है। अगर ये कैंडल ग्रीन भी थी तो उसके बाद भी वॉल्यूम काफी ड्राई है, तो यहाँ पे वी में ही ये फेल हो जाता है। उसके बाद अगर हम S V S shape and size में भी देखेंगे तो शेप एंड साइज में भी ये कैंडल क्वालिफाई नहीं करती है, क्लोज भी इस कैंडल के ऊपर नहीं आया, कंफर्मेशन भी नहीं मिला है, फिर स्पेस की बात तो आती ही नहीं है। तो यहाँ इन्हीं कारणों की वजह से ये ट्रेड हम कभी ब्रेकआउट ट्रेड में नहीं लेते हैं। परफेक्ट ब्रेकआउट के ट्रेड्स अगर आप देखें तो यहाँ पे देखिए स्लोप काफी अच्छा है, ट्रेंड के साथ मार्केट ऊपर आ रहा है, यहाँ पे अटेम्प्ट कर रहा है। अब ब्रेकआउट कैंडल की बात करें तो वॉल्यूम अगर देखें एस इज ओके, वॉल्यूम अगर देखें तो ब्रेकआउट कैंडल का वॉल्यूम देखिए आप, ये ब्रेकआउट कैंडल हुई है, इसका वॉल्यूम पिछली कैंडल से काफी अच्छा वॉल्यूम है, तो यहाँ पे V is okay. फिर हम आते हैं shape and size of the candle. तो यहाँ पे आप कैंडल का शेप एंड साइज देखिए, एक बड़ी कैंडल, बॉडी बिल्कुल सॉलिड, इसमें विक्स ना के बराबर है, तो यहाँ पे एस भी ओके है, वॉल्यूम भी ओके है, शेप एंड साइज भी ओके है। फिर आती है बात क्लोजिंग की, तो ये कैंडल क्लोज भी हो गई है, इसके बाद अगली कैंडल ने कंफर्मेशन दे दिया है हमको, तो क्लोजिंग भी ओके है। और यहाँ पे स्पेस अगर देखें तो यहाँ पे अगला रेजिस्टेंस 200 के आसपास था, तो यहाँ पे काफी स्पेस था यहाँ से यहाँ तक का, तो, तो ये एक बहुत ही बढ़िया कैंडिडेट है एक ब्रेकआउट ट्रेडिंग का। तो ये रिसेंट लाइव मार्केट में अगर आप एक एग्जाम्पल देखने की कोशिश करें तो यहाँ पे देखिए स्लोप काफी अच्छा है, ये लेवल है, तो एस इज ओके.
यहाँ पे ये कैंडल जो है, यहाँ पे आप देखो इस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है, तो यहाँ पे देखिए वॉल्यूम ड्राई था, वॉल्यूम बढ़ रहा है इस कैंडल में, तो वी इज also okay. फिर शेप एंड साइज देखिए, काफी अच्छी सॉलिड बॉडी के साथ, कोई विक नहीं है, बड़ी कैंडल है, तो एस इज also okay. फिर क्लोजिंग, क्लोजिंग ब्रेक लेवल के ऊपर क्लोजिंग की गई है, तो ये भी ओके है। और स्पेस, यहाँ पे अगला रेजिस्टेंस यहाँ पे है, तो यहाँ पे स्पेस भी काफी अच्छा है, तो ये भी एक ब्रेकआउट कैंडल का कैंडिडेट है, तो ये भी ब्रेकआउट रूल में SVSCS Rule में पास होता है, इस ट्रेड को भी हम ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये जो लेवल है, यहाँ पे देखिए स्लोप काफी अच्छा है, काफी अच्छा ट्रेंड बना है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, मल्टीपल अटेम्प्ट किए हैं, एस इज ओके. वॉल्यूम यहाँ पे आप देखो ये ब्रेकआउट कैंडल है, ब्रेकआउट कैंडल में वॉल्यूम भी ठीक ठाक आया है, वॉल्यूम अच्छा है, S V is also okay. Shape and size candle काफी अच्छी है, यहाँ पे अच्छी सॉलिड बॉडी कैंडल है एंड बड़ी कैंडल के साथ ब्रेक हुआ है, तो यहाँ पे S V S is also okay. Closing भी दी है कैंडल ने ऊपर, बट ये चारों चीजें ओके हैं, बट ये फेल क्यों हुआ, यहाँ पे नीचे क्यों आ गया? यहाँ पे अगर आप देखो पुराना रेजिस्टेंस लेवल अगर आप देखोगे, एक रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे निकल के आ रहा है, जो पुराना स्विंग है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये पुराना स्विंग है, ये रेजिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ पे जस्ट ऊपर एक रेजिस्टेंस लेवल है, इस, इसके कारण इस स्क्रिप्ट में जो है यहाँ से यहाँ तक का जो स्पेस काफी कम हो जाता है, तो आप यहाँ पे ट्रेड एंटर मारोगे भी तो ऊपर एक रेजिस्टेंस है, ऊपर से सेलिंग प्रेशर आएगा, और वैसा ही हुआ, मार्केट में सेलिंग प्रेशर आया, यहाँ पे इसको फॉलो अप रैली नहीं मिली और वहां से आपको रेजिस्टेंस देखने को मिला, स्टॉक नीचे आ गया। तो इसीलिए SVSCS पांचों कंडीशन आपकी सेटिस्फाई होगी तो सो ब्रेकआउट कैंडल की क्वालिटी बढ़ जाएगी। जरूरी नहीं है कि आपका 100% स्ट्राइक रेट रहे, 100% आप सक्सेसफुल रहें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बट स्ट्राइक आपका बढ़ जाएगा। हो सकता है कि अभी आप 50-50 चांसेस थे ब्रेकआउट में, तो हो सकता है ये 50-50 से 60 या 70 तक आपका स्ट्राइक रेट पहुंच जाए। I hope SVSCS Rule से लेके आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। ब्रेक आगे जाके ब्रेकआउट फेलियर से बचने का आपको एक रूल आपके सामने मिल गया है। आई होप लर्निंग डिलीवर हुई है। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.